नमस्ते बच्चों, आज हम आशाड का एक दिन तीसरा अंख पढ़ने जा रहे हैं कुछ और वर्षों के बाद वर्षा और मेख गर्जन का शब्द परदा उठने पर वही प्रकोष्ट एक दीपक जल रहा है प्रकोष्ट की स्थिती में पहले से बहुत अंतर दिखाई देता है सब कुछ जरजर और अस्त व्यस्त है कुम्ब केवल एक है और उसका भी कोना तूटा है आसन अपने स्थान से हटा हुआ है और उस पर अब बाग छाल नहीं है दिवारों पर से स्वास्तिक आदी के चिन लगबग बुझ चुके है चूले के पास केवल दो एक बरतन है जिन पर स्याही चड़ी है एक कोने में फटे मेले वस्त्र एकत्रित है प्रकोष्ट में कोई नहीं है मातुल भीगे वस्त्रों में बैसाखी के सहारे चलता हुआ आता है चारो ओर द्रिष्टी डाल कर एक लंबी सांस लेता है नकारात्मक ढंग से सिर हिलाता है और प्रकोष्ट के बीचो बीच आ जाता है मैं हूँ मातुल, देखो वर्षा ने मातुल की क्या दुरगती की है मलिका का स्वर अंदर से सुनाई देता है कौन है मैं हूँ मातुल देखो वर्षा ने मातुल की क्या दुरगती की है सिर्ष से और वस्त्रों से पानी निचोडने लगता है मली का अंदर से आती है उसके वस्त्र फटे हैं रंग पहले से काला पड़ गया है और आखों का भाव भी विचित्र सा लगता है उसके विक्तित्व में भी प्रकोष्ट कीसी ही जीर्णता है किवाड खुलने पर अंदर का जो भाग दिखाई देता है वहाँ अब तल्प के स्थान पर एक तूटा पालना रखा है मली का बाहर आकर किवाड बंद कर देती है आर्य मातुल आप इस वर्षा में वर्षा से बचने के लिए तुम्हारे घर के सिवा कोई शरण नहीं थी सोचा जो हो मातुल के लिए आज भी तुम वही मलिका हो यह आशार की वर्षा तो मेरे लिए काल हो रही है पहले जब दो पैरो पर चल लेता था तब मैंने भारी से भारी वर्षा की भी चिंता नहीं की परंटो अब यह स्थिति है कि बैसा की आगे रखता हूं तो पैर पीछे को फिसल जाता है और पैर आगे रखता हूँ तो बैसाखी पीछे को फिसल जाती है यह जानता कि राज प्रसाथ में रहे कर पाओ तोड़ बैठूंगा तो कभी ग्राम छोड़ कर वहां नहीं जाता अब पीछे से मेरा घर भी उन लोगों ने ऐसा कर दिया है कि कही पैर टिकता ही नहीं इन चिकने शिलाखंडों से तो वहां मिट्टी ही अच्छी थी जो पैर को पकरती तो थी मैं तो अब घर के रहते बेघर हो रहा हूँ न बहार रहते बनता है न अंदर उन श्वेद शिलाखंडों के दर्शन से ही मुझे प्रासाद का स्मरण हो आता है जहां रहे कर एक पाव तोड़ा खड़े रहने में कष्ट होगा आसन ले लीजे मातुल आसन के पास जाकर बैसाखी रख देता है और जम कर बैठ जाता है मुझसे कोई पूछे तो मैं कहूंगा कि राज प्रासाद में रहने से अधिक कष्ट का स्थिती संसार में हो ही नहीं सकती आप आगे देखते हैं तो प्रतिहारी जा रहे है पीछे देखते हैं तो प्रतिहारी आ रहे है सच कहता हूँ मुझे कभी पता ही नहीं चल पाया कि प्रतिहारी मेरे पीछे चल रहे है या मैं प्रतिहारियों के पीछे चल रहा हूँ और इससे भी कश्टकास थी यह थी कि जिन व्यक्तियों को देख कर मेरा आदर से सिर जुखाने का मन करता था वे मेरे सामने सिर जुका देते थे मेरे सामने हाथ से अपनी और संकेत करता है बताओ मातुल में ऐसा क्या है जिसके सामने कोई सिर जुका है मातुल न देवी है न देवता न पंडित है न राजा है तो फिर क्यों कोई सिर जुका कर मातुल की वंदना करे प्रस्थुत थे और मैं बार बार अपने को छूँ कर देखता था कि मेरा शरीर हाड मांस का ही है या चिकने पत्थर का हो गया है जैसे मंदिरों में देवी देवताओं का होता है यहां आकर सबसे बड़ा सुख यही है कि न कोई जुक कर मेरी वंदना करता है और नहीं मुझे ब्रह्म होता है कि मैं आगे चल रहा हूँ या प्रतिहारी आगे चल रहे है केवल यह वर्षा मुझसे नहीं सही जाती वस्त्र सुखाने के लिए आग चला दो मातुल चूले की ओर देखता है फिर चारो ओर व्रिष्टी डालता है तुमने घर की क्या अवस्था कर रखी है अंबिका के नहा रहने से घर की व्यवस्था ही नहीं रही यह ठीक है कि प्रियंगु मंजरी ने तुम्हारे लिए कुछ वस्त्र और स्वर्ण मुद्राय भिजवाई थी जो तुमने लोटा दी मुझे उनकी आवशक्ता नहीं है और इस घर के परिसंसकार के लिए भी उसने स्थपतियों से कहा मैंने किसी परिसंसकार की आवशक्ता नहीं समुझी गरंथ रखने के लिए इधर उधर स्थान देखती है फिर उसे मातुल के पास आसन पर रख देती है आप जला दूँ नहीं वर्शा थम रही है बैसाखी लिये हुए जरोखे के पास चला जाता है हल्की हल्की बुंदे है किसी तरह घिसटता हुआ घर पहुँच जाओ तो वही वस्य सुखाओंगा कही फिर धारासार बरसने लगा तो बस जरोखे से हट कर मलिका के पास आ जाता है तुमने कश्मीर का कुछ सामाचार सुना है मलिका गंभीर और स्थिर द्रिष्टी से उसकी ओर देखती रहती है मैं हर समय घर में ही रहती हूँ कहीं का भी सामाचार कैसे सुन सकती हूँ मैंने सुना है विश्वास नहीं होता परंतु होता भी है राजनीती में कुछ भी असंभव नहीं है जितना संभव है कि ऐसा नहो उतना ही संभव है कि ऐसा हो और यह भी संभव है कि जो हो वो नहो मलिका अप्रतिव से उसकी ओर देखती रहती है परंतु समाचार क्या है? समाचार यहा है कि समराद का निधन हो गया है काश्मीर में विद्रोही शक्तिया सिर उठा रही है वही से आए एक आहद सैनिक का कहना है कि करिदास ने कश्मीर छोड़ दिया है उन्होंने काश्मीर छोड़ दिया है? वैसे ही आप रतिप से आसन पर बैठ जाती है और काशी चला गया है परंतु मुझे विश्वास नहीं होता उसका राजधानी में इतना मान है यदि काश्मीर में रहना संभव नहीं था तो उसे सिधे राजधानी चले जाना चाहिए था परंतु असंभव भी नहीं है एक राजनेतिक जीवन दूसरे कालिदस मैं आज तक दोनों में से किसी की भी धूरी नहीं पैजान पाया मैं समझता हूं कि जो कुछ मैं समझ पाता हूं सत्य सदा उसके विपरीत होता है और मैं जब उस विपरीत तक पहुँचने लगता हूं तो सत्य उस विपरीत से विपरीत हो जाता है अतहां मैं जो कुछ समझ पाता हूं वह सदा जूट होता है इसे से अब तुम निशकर्ष निकाल लो कि सत्य क्या हो सकता है कि उसने सन्यास ले लिया है या नहीं लिया मैं समझता हूँ कि उसने सन्यास नहीं लिया इसलिए सत्य ही होना चाहिए कि उसने सन्यास ले लिया है और काशी चला गया मलिका, आसन से ग्रंथ उठा कर वक्ष से लगा लेती है नहीं, ये सत्य नहीं हो सकता, मेरा रिदे इसे स्विकार नहीं करता मैंने तुमसे क्या कहा था, कि मैं जो कहूंगा वह कभी सत्य नहीं हो सकता इसलिए मैं कुछ नहीं कहता वह काशी गया है तो भी मैं जूटा हूँ, नहीं गया तो भी जूटा हूँ, यहां तो ठीक है वैसाखी पटकता हुआ चला जाता है, मलिका गुमसुमसी आसन पर बैठी रहती है नहीं, तुम काशी नहीं गये, तुमने सन्यास नहीं लिया, मैंने इसलिए तुमसे यहां से जाने के लिए नहीं कहा था मैंने इसलिए भी नहीं कहा था, कि तुम जाकर कहीं का शासन भार संभालो फिर भी जब तुमने ऐसा किया, मैंने तुम्हें शुपकामनाएं दिल, यद्दिपी प्रत्यक्ष, तुमने वह शुपकामनाएं ग्रहन नहीं किया ग्रंथ को हाथों में लिए जैसे अभियोग पूल द्रिष्टी से उसे देखती है यद्दिपी तुम्हारे जीवन में नहीं रहे, परंतु तुम मेरे जीवन में सदा बने रहे हैं मैंने कभी तुम्हें अपने से दूर नहीं होने दिया, तुम रचना करते रहे और मैं समझती रही कि मैं सार्थक हूँ मेरे जीवन की भी कुछ उपलब्धी है ग्रंथ को घुटनों पर रख लेती है तुम मेरे जीवन को इस तरह निदर्थक कर दोगे ग्रंथ को आसन पर रख कर उद्विग्न द्रिष्टी से उसकी ओर देखती रहती है तुम जीवन से तठस्त हो सकते हो परंथु मैं तो अब अधस्त नहीं हो सकती क्या जीवन को तुम मेरी द्रिष्टी से देख सकते हो जानते हो मेरे जीवन के ये वर्ष कैसे व्यतित हुए है मैंने क्या क्या देखा है क्या से क्या हुई हूँ उठकर अंदर का किवार खोल देती है और पालने की ओर संकेत करती है इस जीव को देखते हो पहचान सकते हो यह मल्लिका है जो दीरे दीरे बड़ी हो रही है और मा के स्थान पर अब मैं उसकी देख भाल करती हूँ यह मेरे अभाव की संतान है जो भाव तुम थे वह दूसरा नहीं हो सका परन्तो अभाव की कोष्ट में किसी दूसरे की जाने कितनी कितनी आकृतिया है जानते हो मैंने अपना नाम खोकर एक विशेशन उपारजित किया है और अब मैं अपनी दृष्टी में नाम नहीं केवल विशेशन है किवाड बंद करके आसन की ओर लौट पड़ती है परसाई कहते थे वो जैनी में अपवाध है तुम्हारा बहुत सा समय वारंगणाओं के सहवास में व्यतीत होता है परन्तो तुमने वारंगणा का यहरूपी देखा है आस तुमी मुझे पहचान सकते हो मैं आज भी उसी तरह परवत शिखर पर जाकर मेग मालाओं को देखती हूँ उसी तरह रितु सनहार और मेग दूट की पंतियां पढ़ती हूँ मैंने अपने भाव के कोश्ट को रुप्त नहीं होने दिया परणतु मेरे अभाव की पीड़ा का अनुमान लगा सकते हो कुहनिया आसन पर रख कर बैठ जाती है और ग्रंथ हाथों में उठा लेती है नहीं तुम अनुमान नहीं लगा सकते हो तुमने लिखा था कि एक दोश गुणों के समूह में उसी तरह छिप जाता है जैसे चांद की किर्णों में कलंग परणतु दारित नहीं छिपता सौसो गुणों में भी नहीं छिपता नहीं छिपता ही नहीं सो सो गुणों को च्छा लेता है, एक एक करके नश्ट कर देता है, बोलती बोलती और अंतरमुक हो जाती है, फरन्ति मैंने ये सब सह लिया, इसलिए कि मैं तूट कर भी अनुबफ करती रही कि तुम बन रहे हो, क्योंकि मैं अपने को अपने में न देख कर तुम में देखती थी, और आज, आज ये सुन रही हूँ कि तुम सब छोड़कर सम्यास ले रहे हो, तटस्थ हो रहे हो, उदासीन, मुझे मेरी सित्ता की बोच से इस तरह वन्चित कर दोगे, बिजली कौंधती है, और मेग गरजन सुनाई देता है, वही आशार का दिन है, उसी तरह मेग गरज रहे हो, वैसे ही वर्षा हो रही है, वही मैं हूँ, उसी घर में हूँ,